Hello friends, Chatpati Rasoi with Kavita में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम कुछ अलग बना रहे हैं, tori के पत्तों की सब्जी, है ना डिफरेंट। लेकिन उससे पहले अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। tori के पत्ते होते बहुत टेस्टी हैं, यकीन मानिए एक बार अगर आज मेरे तरीके से बनाएंगे ना तो कभी tori के पत्ते नहीं फेंकेंगे। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं।
तो tori के पत्ते की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 2 प्याज ली हैं और tori ली है। tori को हम अच्छे से धो लेंगे और इनको पोंछ लेंगे और अब हम इनको छील के इनके छोटे छोटे इस तरह से इनको पीस कर लेंगे। तो इस तरह से हमने tori के पत्ते काट लिए हैं और प्याज भी हमने चॉप कर ली है। तो चलिए अब सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। तो हम यहाँ पर गैस, इंडक्शन जो भी आप यूज़ करना चाहते हैं उस पर कढ़ाई रखिए और यहाँ पर 1 चम्मच मैंने यहाँ Desi ghee चढ़ाया है। आप ऑयल वगैरह जिसमें बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं। तो हमारा जो घी है वो अच्छे से मेल्ट हो गया है और अब बारी है इसमें हींग ऐड करने की। तो हींग हमारा हो गया है। अब बारी है इसमें 1 चम्मच जीरा डालने की। जीरा अच्छे से भुन जाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपनी चॉप करी हुई प्याज। तो प्याज को हम इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे और अब इसमें हम ऐड करेंगे 1 चम्मच नमक, ताकि हमारी जो प्याज है वो जल्दी से भुन जाए और हमें इसे तब तक चलाना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो यहाँ पर हम अपना जो फ्लेम है ना गैस का वो मीडियम ही रखेंगे। तो ये हम इस तरह से चलाते रहेंगे। तो ये देखिए अब इसमें ऐड करेंगे हम 1 चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे tori के पत्ते। और अभी भी हमारी जो गैस की फ्लेम है वो मीडियम ही रहेगी और इनको हम अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। और अब बारी है इसमें 1 चम्मच धनिया पाउडर ऐड करने की। तो अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे और जो हमारी गैस की फ्लेम है वो अब हम बिल्कुल लो कर देंगे। और अब बारी है इसमें 1 चम्मच Garam masala ऐड करने की। तो ये देखिए इस तरह से मिक्स करिए और हमारे 1 से 2 मिनट इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हम अब गैस को बंद कर देंगे। हमारे जो tori के पत्ते हैं वो बन चुके हैं और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा नींबू। तो नींबू का रस इसमें अच्छे से इस तरह से डाल देंगे और बस अच्छे से इसको मिक्स करेंगे।
और इसको नीचे उतार लेंगे। हमारे tori k patte की सब्जी बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड्स, हमारी जो ये सब्ज़ी है ना, इसको आप हम पराठे से, पूड़ी से, जिससे भी खाएंगे ना, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अगर आपको मेरी ये जो वीडियो पसंद आई हो ना, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब मैं आपको Instagram पर भी हूँ, तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, तो आप मुझको वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, एक बार ये सब्ज़ी आप बना के देखिए और मुझको बताइए ये आपको कैसी लगी। Thanks for watching, bye.